स्वाच हम करेंगे तुम्हारा क्लास थैंत हैसी का दा सुप्रेम कोट अब इस चैप्टर में यह यह इजी पर बोरिंग लगता बच्चों को तो हम इंट्रस्टिंग बनाएंगे सबसे पहले सबसे पहली लाइन जो तुम्हारी लिखी होगी सिंगल इंडिपेंडिटी इंड प्रेजिडेंट वाले चक्डर गर्टेंग कोर्ट है हाई कोट अंग आण दा सबादिन्यकोट तो ये डिवएट्टीडेशण क्यों है यह तीन पार्ट में क्यों डिवाइड है क्योंकि भारत में भी तीन पार्ट में डिवाइड है ठीक है डेमोग्रेसी तीन पार्ट में डिवाइड होगी ही होगी ठीक है तो जो पहला है पार्लेमेंट पार्लेमेंट क्या करता है पार्लेमेंट क्या करता है लॉस बनाता है एक council of ministers वगेरा भी आज़ता है cabinet वगेरा सब ठीक है वो क्या है वो क्या है वो है तुम्हारे execute वो execute करेंगे अब उनके order से ही तो जो IPS है पूरा ये सब departments काम करेंगी right indirectly तो फिर वही चीज़ आ जाती है अगर उनके मेंटर आ रही है तो फिर वो execute तो ग्राउंड लेवन पर उनको कौन दे रहा है एक्जिकुट करवा कौन रहा है प्राइम मिनिस्टर वगेरा सो वो एक चीज़ आ जाती है थर्ड अब हम पढ़ेंगे तुम्हारा तो स्क्रीम को जूडिशावरी वाटीश उन जूडिशेवरी जुडिशावरी क्या होता के भाई तुम्हें कानून बना दिया कशोड़ने पकड़ी लिया अब उनको क्या करना वो कम बताएगा यह इतना सुंपल नहीं होता है बहुत काम होता यह तो मैंने कोई तुम लगा लो एक छोट इसी चीज़ की पर ऐसा नहीं होताsal ठीक है तो अब Supreme कोर्ट्स मेरा कि सहमती हूं तो अगर चाहते हूं तो चेंज किया जा सकते है इसकी लोकेशन चेंज करी जा सकती है पर अभी इंडिया में करेंटली यह यहां तो आफ हमने सुप्रीम कोट का बेसिक फंटा देख लिया सब से उपर बैठाई है अब इंटीग्रेटेड इंडि तरह किसे समझज़ लो एक तो सबसे उपर है वन है सिरफ वन जैसे बनेगा और कोई है नहीं भी सुप्रीम कोट इंडिया में एक तो सिंगल है और दूसरा सिंगल ही लॉज है तुम चाहिए सबॉडिनेट कोट्स में चले जाओ जो डिस्रिक्ट कोट्स होते हैं सिविल के सब्सक्राइब कानून वही फॉलवर है जो कॉंसेट्यूशन में सम्विधान में दिया गया कुछ अलग नहीं हमारे कुछ बोल देते के तुम हाइब कोट्स में गए उन्होंने कुछ और लॉग के साब से सजा दे दी सुप्रीम कोट्स में यह लॉग मैं तो नहीं मानता ह है इंडिया में कहा है सिंगल सिंगल इंटीग्रेटिड इंटीग्रेटिड तो क्या मतलब है कि इंटीग्रेटिड का मतलब होता है कि यह सब आपस में ही इंटीग्रेटिड है एक की जो जजमेंट है वो दूसरे का अफेक्ट करती है इंटीग्रेटिड है वो वाट वाट This Means, अगर Supreme Court ने कोई जज्वेंट दे दी, तो उसका असर High Court पे होगा, High Court ने कोई दे दी उसके Under, जो State में जो Subordinate Quartz हैं उन पे होगा. क्या मतलब इसका अगर Supreme Court ने कोई judgment देना तो बाकिग High Court जो उसके नीचे आते हैं और जो Subordinate Court उसके नीचे आते हैं कि Supreme Court से उपर कुछ नहीं है इसको एक और नाज़ीर से देख लो Subordinate Court में तुम्हारी जो चीज है reject हो गया फिर तुमने कोई अरजी डाल दी तुम्हारे खिलाफ कुछ हो गया तुम अपील करना जाते हो कि मेरे साथ गलत हुआ तो तुम High Court में जा सकते हो ठीक है High Court में भी तु तो बाकी दो पिलर्स है जैसे मैंने बताया executive और जो तुम्हारा पार्लिमेंट था ठीक है legislative उन दोनों से अलग कैसे है independent कैसे है और जुडिश्यरी ठीक है जुडिश्यरी तो तुम्हें main chapter ही भई है composition और composition क्या है Supreme Court का Supreme Court में देखो एक तो Chief Justice होगा वह ता में बढ़ा वह है एक ही है और 33 और जैसे तो 33 प्लस वन का फॉर्मला यह अपनाते हैं इससे पहले थोड़े साल 3-4 साल पहले तक यह कुछ system था 30 प्लस 1 वाला 31 थे अब 34 हो गया मैं तीन increase कर दिये गए जैसे ठीक है तो अभी भी यह बहुत कम है बहुत cases pending बचते हैं तो let's see तो composition is 33 प्लस 1 1 is the chief justice अब qualification क्या होनी चाहिए तो मैं यह जो 34 है इन में आने के लिए qualification क्या होनी चाहिए simple है सबसे पहला Indian citizen होना चाहिए यह तो देखो है यह जाओ पैसली तुम प्राइम मिनिस्टर चल जो प्रेजिडेंट चल जो MP बनने कोई बी इंडियन citizen होना चाहिए तुम पांच साल है जा हाई कोर्ट जज काम कर चुके हो at least पांच साल और यह कई books में confuse करने के लिए ना लिखी होती है कि I'm a high court judge or in one or more courses same जो भी है वो बकवास थोड़ा ऐधा confusing है पर कहने का मतलब ही है कि तुम्हें high court में पांच साल जाच होना असी है जरूरी नहीं है सरफ एक ही high court में जैसे for example तुम्हारे transfer हो सकता है तुम तीन जो साल तुम Bombay के high court में थे उसके बाद दो साल मैं लोग उसके बाद तुम shift होगे किसी और call कर पाई high court में let's say वेस्ट बेंगल के call के तुम ही है वेस्ट बेंगल के high court में तो वह वैसे तो दिखा जाए तो एक तीन साल एक दो साल पांच साल तुमने कोई करते हैं एड़ोकेट वहां पर जाके तुम मूवीज में देखते हो के तो और 10 एड़ोट एडवोकेट समझ गया इतना इसके बाद और एडिस्टेंगुएश्ट जियूरिस्ट के जियूरिस्ट तो बही होता है जो डिशियरिंग में हो ठीक है चाहे वो एड़ोगेट हो प्रेजिडेंट की निगाहों में वह बहुत तकडा बंदा हुग मरलब कि भाई एक्सेप्शनल बंद है एकसेप्शनल बंदे होते हैं कि इससे इतने 10 साल वेट मत करवा हुए इस तरह तकडा ये मलब काफी फायदा कराएगा इंडिया को इसको इसलिए प्रेजियरिया च चूस करेगा पर कल्ला नहीं कर सकता हूँ as you know president is the nominal head of the country असली head असली powers होती है प्राइम मिनिस्टर्स तो अगया president को करना है तो consult किसे करना पड़ेगा प्राइम मिनिस्टर और council of ministers को ठीक है प्राइम मिनिस्टर या council of ministers ने प्राइम मिनिस्टर भी आ जाता है तो तो प्रेजिडेंट प्लस council of ministers प्लस supreme court and high court यह आपे अंडर लिए दिना and high court judges जो high court supreme court के judges है mainly जो बड़े judges है high court के chief justice वालों को माना जाता है mainly तो वो होने चाहिए तो supreme court and high court के judges प्लस president प्लस PM इन सब की जब रजामंदी बनती है तो decide किया जाता है कि आएगा के नहीं आएगा in case कोई normal जैसे 33 अगर decide करने तो chief justice से भी पूछा जाएगा कि इसमें आना कि जो existing chief justice है अगर existing chief justice retire हो चुके है नया chief justice choose करना है तो क्या चीज रहती है भाई सब क्योंकि हमने आगे पढ़ेंगे पर तो होता है कि इन सब से हमें रजामंदी रखते हैं और जो senior most judge है mostly यह हो गया दो बारी हुआ है जब senior most को नहीं बनाया हो पुरे इंडिया के थास में नहीं तो senior most ही बनता है तो जो पूरे 34 में senior most है उसे हम chief justice बना देखते हैं देखो यह 34 कैसे elect होंगे president plus prime minister या council of ministers और plus इनकी रजामंदी से फिर उसके बाद अब किसी और judge को लेके आना है ठीक है लेट से अब कोई retire कोई resign कर जाता है 34 में से chief justice नहीं कोई simple resign कर जाता है तो president in consultation with chief justice उस बंद को लेके आगा ये रेटीर है तो रहे गई chief justice भी involved हो जाएगा तो फिर अभी डिक्कते होती है फिर सोचना पड़ता है कि भाई किसी और को लेगा या क्या करें अब अगला तुम्हारा वांस अप्ट आता है यह मैं पढ़ाता हूँ एड़ हो जग पर ठीक है अब वो high court के judge को तुम थोड़ी देर के लिए यहां पर chief justice भी छोड़ो इनका कोई ये बना दो ठीक है 34 member बना दो से और most cases में जब तुम 65 के होते हो जब रिटायर हो रहे हो तो चीफ जस्टिस होते हो बिकर senior most judge ही बनता है और 65 के रिटायर्मेंट है तो वही चीज़ है उससे बड़ा तो कोई हो ही नी सकता ना महां पर तो अगर तुम समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहरू और resignation या तो तुम 65 के हो के रिटायर हो जाओ या तुम रिजाइन कर दो अब रिजाइन करके अपने president को पकड़ा दो कि मैं तो नहीं काम कर रहा हो जाएगा impeachment is possible yes it is possible impeachment is possible is it possible yes मतलब के हटाया जा सकता है हटाया जा सकता है लेकिन removal of judges is very difficult हम आगे पढ़ेंगे अब कैसे हो सकता है यह बच्चो में लिख दिया और पर फिर समझाया भी नहीं तो देखो impeachment is possible yes it is possible लेकिन इतना सौखा काम नहीं है क्योंकि appoint किया तो भी इतने लोग लगे थे अब तुम हटाओगे तो इतना जल्दी क्यासे हट जाएगा सबसे पहले obviously president अगर president को लगा कि भाई यह सई वंदक सई काम नही तो वो प्रूफ लेके आएगा वो कहेगा कि इसे हटाओ उसके बाद क्या होगा या फिर वो छड़ो दो हमारे तुम्हें पता है या तो लोग सबा एक लोग सबा एक राज्य सबा ठीक है इन दोनों में से किसी में भी पास हो सकता शुरू हो सकती बात कि हटाना चाहिए ठ स्कीर को कि बाई हमे तो इसे हटवाना या फिर आजसा सबहएं पिचास बन्द देदे हमें हटवाना तो वह चीज वाट है चाहन से चीज होई क partners और यह तो consumption सब्सक्राइब फिर सब्सक्राइजें होगी debate in the sense जो तुम्हारे पार्लेमेंट की तुमने सुना होगा रहा होती है राज्य सब्सक्राइब होती है वोटिंग होती है वह सब चीज़े होती है तो फिर वोटिंग होगी फिर तू थर्ड मेजॉरिटी देखी जाएगी दोनों हाउसस में चाहिए यह नहीं कि सरफ किसी एक हाउस में पड़ेगा टू थर्ड मेजॉरिटी एंड फिफ्टी परसंट यह दोनों कन्फ्यूज करते बिच्छे को मैं अभी समझायता हूँ जितने टोटल बन्दे है उसका 50% और एक्जाम्पल 500-600 है ठीक है एक्जाम्पल है यह कोई ओफिशिल फिगर नहीं है 600 मेंबर हैं पार्लिमेंट के सिर्फ लोग से बागे 50% पहली बात वोटिंग होनी चाहिए उसकी मतलब कि 50% 300 तो होने ही चाहिए वोट उसके अगेंस्ट ठीक है और टू थर्ड मेजॉरेटी होनी चाहिए जो कि वहाँ पे बैठे है अब देखो कोई ऐसे पार्लिमेंट का सेशन अगरा होता है हर मिनिस्टर नहीं आता यह तुम्हें पता होगा हर मिनिस्टर नहीं आता काफी नहीं आत लोग या फिर काफी कोई दिन आते हैं कोई दिन नहीं आते सेशन में वह चीज है ठीक है जैसे हम स्कूल जाते हैं वह वह से ठीक है तो जितने प्रेजन्ट होंगे उनकी टू थर्ड मेजॉरेटी होनी चाहिए लेट से 600 में से भाई साव 600 में से आए ही 500 छेज़ो में से 600 पाने चाहिए थे उसमें से 300 पे 50% होना था लेकिन आए ही 500 तो 500 का अगर हम 2 3rd कर दें जो कि अब नहीं निकलेगा यह नहीं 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 होगा पर सिंपल है क्या दिखकर था ठीक है 1-6-6-6 चलता रहेगा अगर हम यह कर दें तो यह कुछ 300 सम्तिंग बन रहा तो इस केस में क 300 तो चाहिए न 50% करने के लिए और 2 3rd majority है मतलब अगर आए ही 300 बने हैं let's say 300 लोग ही अटेंड किया 300 लोगों इसमें से तुम अगर यहां पर 2 3rd majority ले भी आओगे फिर भी नहीं किया जाएगा क्योंकि 200 बनेंगे 300 तो में चाहिए तो यह तो criteria होते हैं पहले तो पूरी population का 50% जितने प्रेजेंट का तुधर इतना कुछ काम का नहीं है अभी के लिए अगर तुम मतलब लॉल भी वगर उसमें का आएगा काफी दिक्कते आएंगी काफी चीजे आएंगी इंडिपेंडेंट कैसे है किन-किन वह जो मैंने पहले दो चीजे बताई थी तुमें एक्ज के दस लिखने है तीन चारी आएंगे maximum के कोच भी लिखे दो appointment of judges appointment कैसे करते हैं देखो appointment पहली चीज इतनी सुखी नहीं होती एक बंदा नहीं कर सकता अगर एक बंदा करता ना तो एक बंदा ही निकालता वह हम आगे पड़ेंगे appointment of judge में सिरफ जो ministers है उनका हाथ नहीं होता मैंने तुम्हें बताया ना Supreme Court High Court के judges प्लस Chief Justice अपका हाथ है तो obviously इनकी से है इनकी जाधा है तुम कहलो इनकी भी काफी है ठीक है तो इस case में appointment of judge बेस प्यॉरली यह नहीं है कि minister कर रहे है नहीं उनका पूरा-पूरा roll out जैसे मैंने काना अगर वो नहीं मानेंगे तो दिक्क इतना असानी से निक्षिया सकता भी कितने पाप पर बेलने पड़ेंगे भी यह तनी महनत कॉन करें ठीक है पहले पास कराओ फिर प्रूफ करो फिर उसके बाद majority लेगया हो इतना कॉन तो removal of judge भी इतना असान नहीं है कुछ भी वह ऐसा नहीं है कि भाई यह क्या ही है अब तुम देखोगे कोई भी यह चीज है न चीफ जस्टिस को और ऐसा नहीं कि अगर चीफ जस्टिस लेट से प्रेजिदेंट की सुनता है तो सिरफ चीफ जस्टिस की मानी जाएगी नहीं अगर चीफ जस्टिस ने कोई decision देना है अगर चीफ जस्टिस ने कोई decision देना है in regard to these things कि appointment हो गयी removal हो गया in cases में कोई उसने अपना बयान देना कोई कुछ देना को अकेला नहीं दे सकता वह बाग अट लीस्ट चार senior most judges इसके अलावा उनसे consult करके बोलेगा प्रेजिदेंट तो यह एक चीज़ होती है ठीक है तो अगर वो चीफ जस्टिस भी प्रेजिदेंट की मानता है तो उसको यह चार बंदे सोड़ी मानेंगे सब लोग थोड़ी एकदम से हो जाएंगे समझ लोग चीज़ होती है appointment of judge ट्रिक removal of judge टिक क्योंकि इतना सान नहीं है तो यह इंडि security तुम्हारे ऐसा नहीं है कि कल जॉब चली जाएगी फ्लक्ट्वेशन से कोई तिकत वाली बात ही कोई नहीं तो यह भी एक चीज़ होगी कुछ भी लिख डालो salary security है तुम्हारी salary consolidated fund of India से आनी है भाई कुछ भी हो जाए until and unless बहुत बड़ी financial emergency नहीं लग जाती तुम्हारी salary नहीं कटी जाएगी कम बिल्कुल भी नहीं की जाएगी box वगेरा होती रहेंगी सब कुछ सही जलता रहेगा और consolidated fund की debate बातचीत भी नहीं हो सकती वहाँ पर है कोई तुम्हें ऐसे भी नहीं कह सकता कि इस fund से निकाल के कहीं और पैसे लगा दो उसकी बात नहीं हो सकती पार्लेमेंट में तो वह एक चीज़ है freedom freedom to announce decisions decisions announce कर सकते किसी का डरनी किसी पार्टी का कोई जीते कोई हारे उनकी एक independence है हाँ वो कभी-कभी थोड़ी वाइलेट ऐसा मानना जाते है नियूस में कहते है कि वाइलेट हो जाती है पर majority cases में चलती है सीधी साधी and independence है एक freedom है कि जो supreme court है वो अपने decisions दे सकती है announce कर सकती ह punishment for contempt of court अगर तुम court की बेस्ती करोगे किसी भी वे में यह आम बंदे की भी बात है यह कोई ministry ministry उसकी बात है तो तुम्हें punishable हो वो एक punishable offense है what does it mean कि अगर तुमने कोई भी contempt of court किया लाइट से कोई witness ने जवाब देने से माना कर दिया कोई कुछ कर दिया उसने ब्यान बदल है कुछ भी हो गया है कोट का टाइम वेस्ट किया है कोट का बेस्ती करी है वेसी गली तो उसको सजा मिनने चीए इसके बहुत एक्जम्बल तुम्हें लिख होगी वह तुम कर सकते हो फुल कंट्रोल है उनका अपने decisions में बही मैंने यहां पर पुएंट बोला ठीक है पूर तुमने निकालने की वह अर्जी नहीं डालनी ऐसे तुम सिंप्ली बातचीत करी नहीं सकते उन पर वह बातचीत करने के लिए भी तुम्हें कितनी मतलब देख लो सो बंदे राजस लोग सबा में यह वह चाहिए तो बहुत है ठीक है प्रोहीबीशन ओफ वोग आफ्टर र कुछ भी नहीं कर सकता है जिंदिग में नाई बिक आई कोर्थ मिसे क्यूं अब यह इसलिए कि अगर देखो senior रहेगा अगर वो रहे गा तो वो senior रहेगा ओब्यसली। तो कोई और भी बन जाएगा पर इसका कंट्रोल रहेगा क्यूंकि वो उससे पहले था उसका senior है तो वो control जब रहेगा अब अगर वो retire हो गया तो वो minister की किसी और minister के साथ बन गई ठीक है कोई भी लोग से बराज जिसे बागे तो वो influence करने डग जाएगा वो influence ना हो इसलिए prohibition of work after retirement pension मिलेगी कोई तगड़ी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं अब जो काम कर रहे हैं उनको तो अच्छे से करने दो वो retire हो गया जो आप जो सीव जस्टिस है जो तुम्हारे ministers है इनके उपर भी उनका कोई influence नहीं रहेगा तो पूरे तरिक्के से independent जो काम कर रही है 34 बनते काफी हद तक independent of independence and judiciary so what are the powers and jurisdictions of the supreme court पर है jurisdiction का मतलब ही समझ लो jurisdiction is the power that a court of law exercises to carry out judgments and enforce law मतलब jurisdiction एक power है किस की court की court of law की ठीक है jurisdiction is the power of court of law exercises to carry out judgments and enforce law मतलब जो वो power use करता है judgments निकालने के लिए और law को carry out करने के लिए उसी को हम बोल देते है जिरिस्टिक्शन ठीक है original jurisdiction appellate jurisdiction most बहुत important इस chapter की ठीक है बाकी चीज़े भी है बट यह दो important है हम समझ लेते हैं जादा फरक नहीं है original jurisdiction is like the power to hear and determine a dispute in the first sentence मतलब के तो मैंने पहली बार कोई appeal करी उस बात पर पहली बार कोई you know कोई सुनवाई हो रही है और वो सीधा कहां हो रही है Supreme Court में इससे पहले किसी court में नहीं हुई वो चीज़ ठीक है अब इसमें एक चीज़ आती है कि भाई क्यों बाकी courts में क्योंकि matter बहुत बड़े होते हैं बाकी courts handle ही नहीं कर सकती कोई दो states के बीच में लड़ाई हो जाए तो कौन से state का हाई court choose करोगे तो कहां पर करें obviously वो biasness तो होएगी जिस भी जहां भी जाओगे तो वो नहीं होता और एक center versus कोई state हो जाए तो तो कहां जाओगे वो भी नहीं हो सकता ठीक है तो वो एक चीज़ होती इसमें examples center state और interstate disputes protector of fundamental rights अगर कोई मेरी fundamental rights को threat कर रहा है तो मैं जा सकता हूं court के पास सिद्धा supreme court के वाए सब्सक्राइब यह तो गलत हो रहा है तो मेरा सही करो ठीक है fundamental rights के लिए I have the right के मैं सीधा जाओ और कहा दू वहापर जा क्या fundamental rights से लग लग तरीके के होते है let's say मुझे कोई freedom of speech को violate कर रहा मुझे को बोलने नहीं देरा मेरा ठीक है freedom of speech को काफी वालेट कर मैं जा सकता हूं supreme court के बहुत कर सकता हूं ठीक है ऐसा नहीं को मुझे ठाके चलेगे अठा जा सकते हैं अब इसलिए lawyer वगएर के ज़िए पड़ेगी definitely वह सब चीज़े होती है एंड इसमें काफी मतलब तुम खेलो exceptions वगएरा भी होती है के भाई यह सब पहले पढ़ लाते है चलो transfer of cases from lower courts lower court से यहाँ पे वो transfer कर वालेगा supreme court का power है वहाँ पे अभी सुनवाई चल रही है शुरू ही है ठीक है तो supreme court के गा बेटा तुमसे नहुपाएगा तुम हमें देत होगे ठीक है तो वह चीज़ हो जाएगी जिस case में interpretation of constitution की जरूरत है वो सीधा यहाँ पे आएगा ठीक है अब constitution में हर चीज simple english में नहीं लिखी हुई exactly नहीं लिखी हुई कि भाई इस मौके पर यह करना इस मौके पर यह करना साथ में कोई लाइक तुम्हारे कोई budget bill है यह वो चीज़े है तो वो चीज़ लोग से को बगएरा में discuss होगी यहाँ पर नहीं होगी तो ओल रेड़ एपिल जो रिस्टिक्शन क्या होती है थोड़ा से इसे तो मौडलो तो पावर तो ग्रांट special leave to appeal special leave to appeal against the judgment delivered by any court in the country पर कोई सुनवाई हुई हुई है कोई court में उसके उसकी judgment के खिलाफ कोई appeal कर रहा है तो उसे हम appellate jurisdiction बोलेंगे कहां कर रहा है Supreme Court में ठीक है Supreme Court में काफी cases है अब इसकी अलग history वगरा चलती हम पढ़ेंगे किस case में पर पहले लोग को लगा था कि यार Supreme Court में जादा चीज़े आएगी यह दो तिन मसले आएंगे बाकी आएगी तो उसको एक administrative body बनाया था कि तुमने देखना है कि बाकी चीज़े सही work कर रही है और वह पहला constitutional cases है अगर वही constitution पर बात आ जाती है अगर high court वगरा ने किया तो फिर उसे करना पड़ेगा अब high court भी कई वर यार high court वाले भी समय दाने वहां तक पहुंचे तो उन्हों भी लगता कि यार इस case को थोड़ी जादा expertise की demand है इस case को थोड़ा आगे होना चाहिए because यह impact क करेगा country को यह impact करेगा लोगों को ठीक है लोगों के सोच रहे हो है यह वो चीज़ें को तो इसलिए constitutional जो cases होते हैं वो appellate jurisdiction के थुरू आ सकते हैं ठीक है दूसरे civil cases होते हैं और तीसरे होते हैं criminal cases यह तो पाते हैं constitution तो obviously आएंगी आएंगे पर civil cases criminal cases में क्या है कि civil case मतलब धुका दाड़ी होगी कि कुई पैसा कुछ ऐसा हो गया dispute होगा दो भाईयों में dispute होगा कि किसे जमीन चाहिए किसे नहीं चाहिए कोई विल थी पर उसका गयत इंटरप्रेट किया गया कुछ और कर दिया गया बहुत तरीके की चीज़ें ठीक है घर में कोई होता है कि husband wife का बहुत ऐसे ठीक है अलग लग चीज़ें तो वह सब्स्टेंशियल कोईशन ओफ लॉग हो अगर उस केस में है दो बंदोगा पर वह इंपक्ट बहुत लोग को करेगा तो उस केस में तुम मतलब सुप्रीम कोट में अपील कर सकते हो या फिर नीड्स तू बी डिसाइड़ सुप्रीम कोट यह हाई कोट अगर समझ ले कि भाई हाई कोट ना सिविल केसे को आगे रेकेमेंट कर देते कि सुप्रीम कोट में करो ठीक है क्यों दो केसे में अगर तो वह सब्स्टैंशियल कोशन ओफ लॉग के साथ हो मतलब इसकी एक्जांपल देनी मुश्किल है अगर है दो बंदों यहरा है उस पर देश फी इंपक्ट पढ़ेगा इंपक्त अंतले संजय नहीं के दो बड़े बंद हैनका ऐसे इंपक्ट पढ़ेगा नहीं उसका जू वर्डक निकलेगा वो उसके जैसी और बी केस होंगे तो उनपे इसलेप zarख कर दाया तो इसले वह सप् criminal cases को दो तरीक्टे में हो सकते हैं। अगर तो High Court ने certificate दे दिया तो तुम जा के पील कर सकते हो क्या ही होता है पर वो क्यों मिलता है वो इसलिए मिल जाता है या तो देखो जो तुम्हारा हाई कोट है उसमें मौत की सजा सुना दियो death penalty पे तुम अपील कर सकते हो तुम्हें वो suppression leave to appeal मिल जाएगा या फिर तुम मौत की सजा ना सुनाई हो और जो तुम्हारा होता ना कोट संपोटुनेट कोट वहां से वेडिराव कर लिया है कोट ने एंद फिर एक्यूज को अउट कर दिया है और या तो दूसरे केस में अभी केस चल रहा था है पर जैसे यह एपील हो सकता है उन्हों ने भी उठा लिया और वोगतते अभा अब हमसें और तो इसलिए इतना यह कोई डिटेल में नहीं पूछता एपिलेट और इनका फरक पता होना चाहिए उसके बाद रिलेटेट पर उनके साब से क्या होना चाहिए और यह भी नहीं है कि जो उन्होंने डिवाइज दे दी वो बाकियों को माननी पड़ेगी एडवाइजरी है मानना माननों नहीं तो नहीं प्रेजिएंट का ज़रूरी नहीं कि वो माननी मानने ठीक है तो यह चीज़ है उसके इस लिए रिवाइजरी जिरिस्टिक्ष्टिक्षिन कुछ नहीं है अगर कोई सुप्रीम कोड ने डिसीजन दे दिया पर अब उन्हें लग रहा है कि उन्हें रिव्यू करना चाहिए कि कुछ चेंज करना पड़े कुछ विकज देहो एक बार सुप्रीम कोड ने जो डिसी जिरिस्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक्ष्टिक् के लो fundamental rights के खिलाफ है constitution के खिलाफ है तो उसे null and void declare कर सकती है ठीक है null and void declare कर सकती है उस कानून को जो की सरकार ने बनाया था उसे supreme court कर सकती है null and void declare तो बहुत बड़ी power है ठीक है और इससे यह भी है कि check रहता है ठीक है ministers कुछ भी decisions महीं ले सकते कुछ भी कानून नहीं बना सकते ठीक है अगर वो बनाने लगे तो हमारे पैस एक check है null and void चीज़े declare करने का और काफी बार declare किया भी है तो यह एक चीज मतलब plus point है तुम कहलो एक बहुत बड़ी power है ठीक है power के judicial review अब judicial review की ज़रूरत क्यों पड़ी obviously जो team pillars है equally strong रहे ऐसा नहीं है कि जो parliament है वो overpower कर जाए जो सरकार है वो overpower कर जाए executive बाकी दोनों को तो यह ना हो यह ना हो इसलिए judicial review ठीक है obviously anonymity बनती रहती है और हमने सबसे पहली definition है पड़ी थी कि independent है तो independence रहेगी और लोगों के भी fundamental rights रहेंगे उसके बाद court of record का एक चीज तुम्हारे बुक में है I think है न स्लेवस में और तुम मुझे बोलो कि भाई है भी पढ़ाई जारे स्लेवस में नहीं है है और तुम्हारे पूरे chapter है I think so yeah court of record के court of record का मैंने पता नहीं क्या लिए है but whose judgments are recorded for evidence and testimony मतलब court of record वो court को बोला जाता है जिसकी judgments को record किया जाए for evidence and testimony तुम कोई भी Supreme Court का case हो उसको अच्छे से record किया जाता है books में ठीक है और उसके evidence and testimony के लिए मतलब कि भाई साब court of record में एक चीज या जाई मैं ना मुझे यह पता नहीं प्री बोर्स में आया था और मैंने मैं इस concern लिखे आया था कि court of record वो वला court है नहीं वाई supreme court is called court of record यह question था तो मैं लिखे आया था supreme court is called court of record because it has taken so many decisions which are recording in nature या मैंने प्री पता नहीं में इंगलिश क्या लिखा था मैंने पर कहने का भाव मेरा यह था कि supreme court को इसलिए court of record बोला जाता है क्योंकि उसने बहुत record-breaking ground-breaking decisions दिये हैं जो कि बाकी कोई दे नहीं पाया और इसलिए उसे court of record का जा था कि बहुत कमाली कर दिया और फिर मैंने एंड में एक और लाइन चिपका दी थी कि it is also court of record because उसके जो evidences है वगरा चीज़े उसके जो ब्यान है ठीक है वो जो verdict निकालती है अब record होते है उसके number म पहले वाला मैंने पूरा पैरा निखा था ती चार पांच लाइनों का वो सब गल्त आखरी लाइन में वह मुझे आता नहीं था तो कई मार दिया मैंने का इसलिए भी हो सकता है तो ले दिया तो वही सीज़ा है whose judgments are recorded for evidence and testimony तो court of record इसलिए बोले जाता है इसका question most probably आएगा त इसके जो वही मैंने तुम्हें बताया जो इसने फैसला दे दिया बाकी जो courts है high court वगेरा वाले वह पढ़ते हैं इसे और उसके base bet act करते हैं अगर तुम्हें नहीं पता देखो LLB कोई वकील कर लेता है या कोई भी कर लेता है जज़ वगेरा सबका हो गया पढ़ाई लिखा ही होगी उनके जो नए Supreme Court decisions ले रहा है उनको चेक करने बढ़ते हैं क्योंकि उसके base पर ही इन्होंने act करना है उसके base पर ही वैसा कोई case आया तो वैसा ही decision दे रहा है तो या यह है कोई jurisdictions अब हम last part तुम्हारे chapter का करके chapter को finish करते हैं so functions of Supreme Court के हैं यह हम पहले ही बढ़ सके हैं बस अगर तुम्हें कोशन आया तो क्या लिखना है यह तुम देख लो सबसे पहले settlement of disputes यही करता है देखो कोई भी कोटा भी यही करता है पर settlement of disputes कौन जबन से तरीके के पहले original इस deal by special leave भी हो सकता है कि जिसमें तुम्हें या तो high court ने दिया था एक leave ठीक है एक certificate दिया था या उससे भी ज्यादा अच्छी चीज तो में इसमें लिख सकते हैं कुछ cases में Supreme Court खुद हमें special leave प्रोवाइड कर सकते हैं जिसमें यहां पर काम कर सकते हैं जो हमने मैं पहले अगरी पस paragraph on में लिखना उसमें हमने पॉइंटों में लिखा यह चीज होती enforcement of fundamental rights बहुत कम कांचान से जाने का और वो तुम numbers देखने हैं कितने marks का enforcement of fundamental rights important point कि भाई जो fundamental rights हैं वो enforce हो वो मिले बंदों को जो पब्लिक है जो लोग है उसे मिले यह function है उसे एक काम करना है भाई साब इसके बना नहीं चल सकता बहुत important और इसी चक्कर में उसे एक चेक रखना पड़ेगा सरकार पे चाहे स्टेट गवर्मेंट हो चाहे सेंट्र ना बना दे जो fundamental rights लोगों के चीन रहा हो ठीक है अब यह बात नहीं है कि कभी कुछ करी नहीं सकता फिर जो सरकार है ऐसे तो emergency लगेगी ऐसे जैसे अभी covid आया था तो एक जम से घर में लोग बंद हो गए ना बाहर निकलना हो गया ना बंद तुम कहोगे भईया freedom थी यह त अब administrative and supervisory functions इस पर तो कुछ भी लिख दालो administrative मतलब कि भाई वो अपना काम करे एड्मिनिस्ट्रेट करें जो अपने लोग भी आरें में एक पॉइंट भी होगा एथिंग code of conduct बनाए तुमारा जो एड्वोकेट्स आरें या कुछ आरें उन्होंने uniform कैसे पहनी उन्होंने कैसे करना क्या क्या चीज़े कर नहीं है वो सब चीजों का ठीक है तो administrative and supervisory functions and supervisory functions भाई साब supervisory functions क्या चीज़ है कि मतला वही मैंने कहा जो यहाँ पर कि चेक रखे सरकारों वगेरा पर उन्हें सुपर्वाइस करें उन्हें उपर से जो कोट्स है उन्हें सुपर्वाइस करेंगे वह कोई अलग decision तो नहीं ले रहे हमसे कोई बिल्कुल यह opposite दे रहे हैं कोई गलत ही ना कर रहे हूं ठीक है इनके according की देना है constitution की देना है और supreme court क पास judgments के according देना है important rates है कुछ ठीक है जो कि तुम्हारे यह fundamental rights में भी काव आएंगी यह अलग ही आती है one mark में कुछ आ सकती है यह कभी नहीं समझाई थी मुझे class में at least 9 तक I was like completely ignorant 10 तो में भी तुम में बताओ बट फिर भी हम पढ़ लेते हैं हेवियस कॉर्पस अभी इसका बुक में पता क्या लिखा होता है to have a body to have a body मतलब क्या कि शरीर में उस है हाँ basically यह है अगर किसी चीज ने किसी या तो देखो किसी बंदे ने फिर तो उस पर case हो जाए अगर किसी अगर पुलिस ने या किसी ऐसे government organization ने किसी ने भी किसी बंद उस जारी करते हीवियस कॉर्पस की रेट अब मतलब कि जैसे for example कोई बंदा है ठीक है उसको जेल हुई थी दस साल की वो दस साल के बाद भी जेल ही बिता रहा है बताब दस साल खतम होगे उसके बाद उसे रिकाल दियाना चाहिए था पर फिर वियो जेल में है एक साल दो सा जितना भी तो उसकी घरवाल है या कुछ भी जा सकते हैं सब्सक्राइब के बास कह सकते हैं यह तो दिक्कत है तो हीब्यस कॉपस उन्हें मिलेगा कि बढ़ी निकाल लो पहले पूछता पर ताल अगयरा होगे आए भी दोड़ी दे देंगे और जी उसकी सही में देखे जा क्या था to have a body मैंडेमस में कि हम order कर रहे है supreme court order कर रहा है किसी को ठीक है नीचे जुसके छोटे court से उन्हें order कर रहा है ठीक है इसमें तुम V order लिखा हुआ है वी order ठीक है मेरे नोट्स में मैंने सिर्फ नाम लिखिया और basic वो लिखी थी कि देखो hebeos को उपस to have a body निकालना बंदार रिखा कर दे में आंडेमस V order हम order कर रहे है thar debt of thirty already रिट आफ search you already search you already already right of search you already already or it or prohibition यह दो लों related बहुत सेम है similar है ठीक है पर पहले हम रिट of search you already प्रकु कोई case हो गया तो तुम मतलब उनको कह रहे हो के भाई आज कल चल क्या रहा है ठीक है अब तुबी इंफॉर्म्द वत एस हापनिंग टू बी इनफॉर्म्ड वाट इस हापनिंग क्या हो रहा है क्या मितलब ऐसा कि हाल्चाल पूछ रहे है नहीं हाल चाल नहीं पूछ रहे वह केस के बारे में क्या हुआ वह पूछ रहे ठीक है rate of कि बाइच चल रहा है उसे रोख दो दो जो चल रहा है उसे रोक तो जो केस वेज़ चल रहा है अब तुमाuben widget क्या po idable ुइआ बाट ऐसे झड़े थे क्यों कुझ चीज चल रही है ठीक है सबीम हो है निख काफी इसमें काफी ऐसे समझा دिया Prohibition ओ प्रो Ayники क्या लिख दिए मैंने प्रिवेंशन प्रिवेंशुन इस बेटर इन क Japanese कि फिरिंशनिस बेटर देन किया प्रिवेंशन है तुमारा रिट्थ प्रोहीबिशन प्रोहीमिशन क्य और है तुम्हारा कि कोई चीज गलत ना हो जाए तो वो रोक देंगे वो केस रोक देगा कि तुम यह केस ना लो या तो हमें देदो या फिर केस बंद कर दो ठीक है तो सप्रीम कोड बोलेगा तो प्रेविंशन होगा रिट अफ प्रोहिपिशन एंड क्यो और होगा कि आप दिक्कत होगी यह सा सही करना है रिजलत आप शाशी और एंटो वाट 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 आदेश पर तुम यह काम कर रहे हो अगर तुमने कोई प्रॉपर्टी या फिर कोई सरकारी दफ्तर ले रखा है ति कोई चीज पर हो तुम कोई पोस्ट पर हो पर तुम्हारे पास उसकी क्वालिविकेशन ही है तो तुम किस के कैसे आ गए वहाँ पर तो वह कॉलिफिकेशन तुम्हारे पास है के नहीं वह चेक रखने के लिए क्यों वरेंटो किया जाता है ठीक है किसी को पता लगा कि भाई इसके रहो अकली निकले कागजात हो गयरा यह तो यह कोई पर्टिकुलर चीज उसके ही नहीं जैसे हमने पड़ाते हैं यहां पर 10 साल का एड़ोगेट होना चाहिए उसने किया ही 5 साल है पर उसने दिखा दिया 10 साल जैसे तैसे वह दूसरे कोट में था ठीक हैसे बॉडिनेट में था ऐसा गर के गल्द दिखा दिया तो उस पर क्यों अब रेंट जारी हो सकता कि आशे कैसे तुमने दिखा दिया क्या सही में यह चीज जो हम सुन रहे हैं यह सही है लेकिन यह सब चीजे होती है आई होब तुम्हें चैप्टर समझाया हो नेक्स चैप्टर इतना बूरिंग नहीं है क्योंकि हम यह चीजे पहले ही पढ़ चुके आदी से जादा उसमे चीजे होंगी वह सेम होंगी ठीक है जो रिस्ट्रिक्शन यह वह चीज है सो याँ डाइट इस फूर टोड़ी गाई आई हो तुम्हें वीडियो पसंद आई हो और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में हाई कोट्स आंस बाडिनेट कोट्स